नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ LIC IPO के बारे में, क्योंकि देखिए LIC IPO के ऊपर बहुत सारे न्यूज अभी पब्लिश हो रहा है, क्योंकि LIC IPO का डेट अभी तक अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। मार्च के एंडिंग होने से पहले ही LIC IPO आएगा, इस तरीके से कुछ न्यूज के माध्यम से पब्लिश हुआ था। तो तो पब्लिश होने से पहले ही दो बहुत बड़ा BREAKING NEWS यहाँ पे आ चुके हैं, मतलब बहुत बड़ा दो यहाँ पे क्राइटेरिया पे दिखने को मिला और LIC से बहुत दो अपडेट्स आया है और ये जो दो अपडेट है वो बहुत महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए। तो आप LIC IPO में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और LIC IPO में शेयर खरीदारी करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इस वीडियो को जरूर देखना होगा, तभी आपको अच्छा खासा एक नॉलेज मिलेगा और जब IPO आएगा तब आप IPO में निवेश करके अच्छा खासा पैसा कमा भी सकते हैं। तो कौन सा वो दो अपडेट है उसके बारे में जरूर यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो जानने से पहले वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के LIC के दो अपडेट्स के बारे में। तो सबसे पहले बता दूँ, LIC IPO जो है वो इंडिया का number one, number one IPO आने वाला है। नंबर वन क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि सबसे बड़ा IPO आने वाला है इंडिया में। आज तक जितने सारे IPO आया है उनमें देखा जाए सबसे बड़ा IPO अभी LIC के IPO आने वाला है। तो LIC का जो IPO आएगा उसके हिसाब से, मतलब उसके आ, मतलब प्राइस के हिसाब से और कंपनी का शेयर्स के हिसाब से देखा जाए तो कंपनी इन मतलब LIC कंपनी इंडिया का लार्जेस्ट IPO ले आने वाला है। तो क्योंकि LIC के पास कितना पैसा है आप खुद ही जानते हैं। तो इस कंपनी के बारे में आज आ, मतलब सॉरी, एक कंपनी के बारे में IPO के बारे में पूरा डिटेल्स बात करूंगा। तो डिटेल्स मतलब दो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे बताने वाला हूँ। जो इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको पिछले वीडियो में कवर किया था वो यहाँ पे न्यूज़ के माध्यम से और भी एक पब्लिश किया गया। तो इस न्यूज़ को आपको जरूर देखना चाहिए, तभी मैं इस इसके ऊपर वीडियो लेके आया, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया सर क्या LIC IPO late में आएगा, क्या LIC IPO में आ, मुझे IPO में शेयर होल्डर मतलब LIC का आ, प्रीमियम होल्डर हूँ, क्या मुझे LIC का IPO मिलेगा। तो इस तरीके से बहुत सारे क्वेश्चन आया है। तो क्वेश्चन में पूरा एक एक करके आपको डिटेल्स में यहाँ पे बताऊंगा, तो पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिए, तभी आपको सारे जानकारी मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो न्यूज़ है उसके बारे में चला जाता हूँ। सबसे पहले जो न्यूज़ है वो है LIC का जो IPO है वो यहाँ पे LIC IPO here is a list of LIC policy holder not, मतलब जितने सारे पॉलिसीज होल्डर है उन उनमें कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है। क्योंकि देखिए एक पहले बताया गया था कि यहाँ पे पहले देख लेते हैं policy not eligible under policy holder special quota. तो एक्चुअली LIC का जो IPO मतलब आने वाला है, उसके लिए एक स्पेशल कोटा रखा गया है, जो एक्चुअली देखा जाए एम्प्लॉय के लिए और साथ ही साथ जितने सारे शेयर होल्डर है उसके लिए। तो शेयर सॉरी शेयर होल्डर नहीं, जितने सारे पॉलिसी होल्डर है, तो इस दोनों के लिए अलग-अलग एक कोटा रखा गया है, क्योंकि एक परसेंटेज रखा गया है और साथ ही साथ कोटा के साथ साथ इसको डिस्काउंट में भी LIC का IPO मिलेगा, इस तरीके से कुछ अनाउंसमेंट किया गया है। सारे के सारे अनाउंसमेंट देखा जाए तो न्यूज़ के माध्यम से ही आते हैं। यहाँ पे जो न्यूज़ पब्लिश किया गया है आप खुद ही देख सकते हैं, बिजनेस इनसाइडर। तो बिजनेस इनसाइडर इंडिया इसके साइट से मैं इस डेटा को आपको दिखा रहा हूँ। तो तो चलो देख लेते हैं कौन सा शेयर होल्डर मतलब कौन सा पॉलिसी होल्डर को इस IPO में डिस्काउंट और स्पेशल कोटा नहीं मिलने वाला, उसके ऊपर यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो एक एक करके डिटेल्स देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो फास्ट जो अपडेट है वो अपडेट इसी अपडेट है, तो पॉलिसी होल्डर का अपडेट, तो इस अपडेट को देख लेते हैं। उसके बाद दूसरा अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देख सकते हैं LIC issued a clarification saying group जो इंश्योरेंस है, ग्रुप इंश्योरेंस मतलब जो यहाँ पे खुद ही देख लीजिए, policy in LIC including Pradhan Mantri Jeevan Jeevan Jyoti Bima. तो प्रधानमंत्री का जो जीवन ज्योति बीमा है, बीमा योजना जो है, वो जितने सारे शेयर होल्डर ने LIC के माध्यम से प्रधानमंत्री मतलब P M J J B Y Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana, इसको इस पॉलिसी को लिया हुआ है, उनको स्पेशली कोई कोटा नहीं मिलेगा और स्पेशली कोई भी डिस्काउंट नहीं मिलेगा। वो अलग से इन्वेस्ट करना चाहते हैं, मतलब IPO खरीदना चाहते हैं, तो वो रिटेल पब्लिक के तरह ही इन्वेस्ट कर सकते हैं, मगर उसको स्पेशली कोई कोटा नहीं मिलेगा। देखिए यहाँ पे आ, पहले से ही बताया गया था कि जितने सारे एम्प्लॉयज़ हैं और जितने सारे पॉलिसी होल्डर है और उसके लिए अलग से कोटा रहेगा और अलग से डिस्काउंट रहेगा। मगर यहाँ पे एक रेस्ट्रिक्शन लगाया गया है कि प्रधानमंत्री जितने सारे योजना के ऊपर LIC के ऊपर जो पॉलिसी खरीद के रखा है उनके लिए कोई भी डिस्काउंट नहीं रहेगा और उस, उसके लिए कोई भी कोटा नहीं रहेगा। तो ये चीज़ ऑब्वियसली एक थोड़ा सा नेगेटिविटी इशू जरूर लाते हैं, क्योंकि देखिए पहले बता चुके थे कि इस तरीके से IPO के लिए एक कोटा रखा जाएगा, सारे के सारे पॉलिसी होल्डर के लिए कोटा रखा जाएगा, मगर अभी बताया जा रहा है कि कुछ कैटेगरीज के लिए ये कोटा नहीं है, बाकी कैटेगरीज के लिए है। तो ये सारे चीज़ कुछ नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी तो ज़रूर बनते हैं। अगर देखिए LIC IPO जब से मार्केट में न्यूज़ आया था कि LIC IPO आएगा, तब से इसके ऊपर बहुत चर्चा हुआ, बहुत ने इसके ऊपर केसेस फाइल भी किया और उस सारे के सारे फाइल केसेस फाइल जीतकर अभी LIC फाइनल फाइनल देखा जाए तो लिस्टिंग हो जाएगा मार्केट में। तो यहाँ पे जो उसका जो चेयरमैन है, यहाँ पे देख सकते हैं, this come after the LIC chairman recently said, मतलब रिसेंटली बताया है उन्होंने, यहाँ पे देखिए confirm sorry confirmation that even P M J J B Y, मतलब जो मैं पहले ही बता चुका हूँ, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना सब्सिडरीज, जितने सारे इसका सब्सिडरीज है, जितने सारे इस पॉलिसी होल्डर में इसके अंदर है, are eligible for the special quota. तो यहाँ पे एक बार बताया गया था कि इस कोटा के लिए आ, उसके लिए कोटा रहेगा और फिर से बताया जा रहा है कि इसके लिए कोटा नहीं रहेगा। तो अभी देखा जाए फाइनलाइज क्या होता है, क्योंकि इस तरीके से न्यूज बार-बार आते रहते हैं, तो इसके लिए आ, कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा LIC के ऊपर। तो ये था पहली अपडेट। सेकेंड जो अपडेट है वो सबसे बड़ी है, क्योंकि देखिए आप सभी जानते हैं, आप सभी जानते हैं रसिया और यूक्रेन के बीच में जो अभी आ, जो सिनेरियो चल रहा है उसके लिए मार्केट के ऊपर बहुत बहुत प्रेशर है। मार्केट आ, बहुत ज़बरदस्त गिरावट हो रहा है। तो इसके सिर्फ एक ही कारण है, देखिए कोरोना के सिचुएशन में जिस तरीके से मार्केट गिर रहा था उसी तरीके से फिर से मार्केट में एक डाउनफॉल देखने को मिला है। उसका जो मेन कारण है वो है रसिया और यूक्रेन। इस दोनों कंट्रीज के लिए अभी फिलहाल के लिए बहुत प्रेशर है ऑल ओवर वर्ल्ड में, क्योंकि देखिए इस दोनों देशों में अगर वार होते हैं, मतलब युद्ध होते हैं, तो ऑल ओवर इम्पैक्ट वर्ल्ड में पड़ेगा, वर्ल्ड में इकोनॉमिक्स के ऊपर पड़ेगा। क्योंकि देखिए रसिया सबसे ज़्यादा क्रूड ऑयल मैन्युफैक् मतलब क्रूड ऑयल का भंडार है और ऑल ओवर वर्ल्ड में ज़्यादातर देशों में वो क्रूड ऑयल बेचते रहते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि क्रूड ऑयल का जो प्राइस है वो हंड्रेड डॉलर पर बैरल हो चुके हैं। मतलब कितना ज़्यादा प्राइस देकर अभी क्रूड ऑयल खरीदना पड़ेगा। तो जितना बैरल का प्राइस बढ़ेगा उतना ही वर्ल्ड मार्केट में प्रेशर रहेगा, उतना ही स्टॉक में भी गिरावट होगा और इकोनॉमिक्स भी बहुत अच्छा खासा गिरावट देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे जो मेन इस कारण के लिए ही LIC का बोर्ड जो है वो एक नया डिसीजन लिया है। ये है सेकंड पॉइंट। देखिए LIC IPO will India यहाँ पे देखिए डिले, मतलब इंडिया के जो IPO आने वाला है वो डिले भी हो सकते हैं। It biggest IPO launch amid Russia and Ukraine crisis. तो रसिया एंड यूक्रेन का जो क्राइसिस जो सिनेरियो चल रहा है इसके ऊपर डिपेंड करके मार्केट प्रेशर में रहेगा, तो LIC भी मार्केट में आकर अच्छा खासा एक डिस्काउंट में आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि देखिए मार्केट में हर कोई अगर आ, माल बेचकर भाग जाएँगे तो LIC में कौन माल माल खरीदारी करेंगे? हाँ, माल खरीदारी तो करेंगे मगर उतना ज़्यादा खरीदारी नहीं होगा। अगर मान के चलिए आपका एक बिजनेस है और आपका एक दुकान है, अगर उस दुकान में बिजनेस आपका अच्छा खासा नहीं चलते हैं, अगर बायर आपका नहीं आते तो आप सेल कैसे करेंगे? तो सेम टू सेम यहाँ पे यहाँ पे सब सारे के सारे बायर्स जो थे वो अभी माल बेचकर भाग रहा है। तो इसीलिए मार्केट में मार्केट के ऊपर प्रेशर है। तो LIC IPO अगर इस प्रेशर के सिनेरियो में आ जाता है तो LIC के ऊपर भी प्रेशर देखने को मिलेगा और LIC का IPO भी डिस्काउंट में आपको मिल सकता है। तो इसीलिए थोड़ा सा डिले भी हो सकते हैं IPO में। तो ये था सबसे बड़ी सेकंड BRINKING NEWS। तो मुझे लगता है इस दोनों न्यूज़ के ऊपर आपको जानकारी देना था, क्योंकि इस दोनों न्यूज़ के कारण ही मार्केट में और भी टाइम लगता है, मतलब लग सकता है IPO आने के लिए। तो आप IPO के ऊपर निवेश करना चाहते हैं तो ऑब्वियसली होल्ड करिए, क्योंकि IPO का जो साइज रहेगा आप खुद ही देख लीजिए, thirty one crore sixty two lakhs forty nine thousand eight hundred eighty five shares, मतलब कितना बड़ा IPO आने वाला है। और टोटली ऑफर फॉर सेल रहेगा, टोटल जो IPO का साइज है वो टोटली ऑफर फॉर सेल रहेगा। और रिटेल एलोकेशन जो हुआ है 35% स्टेक, मतलब 100% जो स्टेक LIC के पास था वो उसमें से 35% स्टेक यहाँ पे मार्केट में IPO के माध्यम से बेचने बेचने वाले हैं। तो मेरे हिसाब से बहुत बड़ा IPO है, इस कंपनी के ऊपर आपको जरूर फोकस होना चाहिए। और बाकी आप IPO में नहीं भी इन, आप इंटरेस्ट नहीं रखते हैं तो IPO लिस्टिंग हो जाने के बाद स्टॉक के ऊपर भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी के हर पैरामीटर आपको पॉजिटिव लगेगा। क्योंकि देखिए टैक्सेस पे करने के बाद हर साल में कंपनी किस तरीके से प्रॉफिट किया, कंपनी का शेयर होल्डर जो अकाउंट्स है वो भी आप देख सकते हैं कितना शानदार ग्रोथ हो रहा है। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर आपका फोकस ऑब्वियसली रहना चाहिए। और लॉन्ग टर्म के लिए आप निवेश करना चाहते हैं तो LIC IPO में आप निवेश नहीं भी करना चाहते हैं तो कंपनी के ऊपर जरूर फोकस रखिए। और जितने सारे अपडेट्स आते रहेंगे तो उसके ऊपर मैं अलग-अलग आपको वीडियो बना दूंगा। तो मेरे वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और मिलते हैं इसी तरीके से नया वीडियो लेके। तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.